नमस्कार, जय हिंद। Class tenth NCERT math exam series के अंतर्गत आज हम Chapter 6 ट्रायंगल अर्थात त्रिभुज, तो यहाँ पर हम ऐसे प्रश्नों को हल करेंगे जिनकी एग्जाम में आने की काफ़ी संभावना हो। इस चैप्टर से दो त्रिभुजों की समरूपता से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसमें ओटी यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी होंगे और एक प्रश्न आपका थ्योरिकल होगा। इस वर्ष के सिलेबस के अनुसार इस अध्याय से दो एक्सरसाइज को हटा दिया गया है, यानी कि exercise 6.1 से exercise 6.3 तक ही हमको करना है। इन्हीं में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ हम त्रिभुजों की समरूपता के बारे में डिस्कस करेंगे और उससे संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे। तो यहाँ पर हम कुछ आकृतियाँ लेते हैं। इन आकृतियों को यदि गौर से देखा जाए तो हमें ये आकृतियाँ, पहली दो आकृतियाँ, प्रत्येक रो में जो पहली दो आकृतियाँ हैं वो हमें समान दिख रही हैं, और तीसरी जो आकृति है इसमें तीसरी, इसमें और इसमें, ये तीनों आकृतियाँ इन दोनों आकृति से भिन्न हैं, यानी कि आकार में छोटी है। तो यहाँ गौर करना है कि कोई भी दो आकृतियाँ यदि आपस में बराबर हों या छोटी हो या कोई एक दूसरे से बड़ी हो या छोटी हो, तो बराबर, बड़ी या छोटी, लेकिन उनकी आकृति सेम हो, यानी कि उनका रूप समान हो, तो ऐसी आकृतियां समरूप कहलाती हैं। तो यहाँ ये वृत्त हमें तीन दिए हुए हैं, तो ये तीनों वृत्त समरूप कहे जाएंगे। इसी प्रकार से ये समबाहु त्रिभुज है, इनकी भुजाएं आपस में, ये प्रत्येक त्रिभुज की भुजा समान है, यानी कि समबाहु त्रिभुज में तीनों भुजाएं समान होती हैं और उसके तीनों कोण भी समान होते हैं। तो इस प्रकार से तीनों त्रिभुज कैसे होंगे? समरूप त्रिभुज। अब इसमें एक ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि दो समद्विबाहु त्रिभुज समरूप होंगे या नहीं। तो समद्विबाहु त्रिभुज में हमें ये ध्यान रखना है कि समद्विबाहु त्रिभुज समकोण समद्विबाहु त्रिभुज भी हो सकता है और समकोण नहीं भी हो, ऐसा भी समरूप हो सकता है। जैसे मान लो ये हमारा एक समकोण त्रिभुज इस तरह से बना और एक समद्विबाहु त्रिभुज इस प्रकार से भी बना, यानी इसकी दोनों भुजाएं समान हो गई और इसमें भी ये दोनों भुजाएं समान हैं, लेकिन इनकी आकृति या फिगर समान नहीं है, तो इनको हम समरूप नहीं कहेंगे, तो ये हमारा समरूप नहीं होगा। तो समरूप के लिए ये ध्यान रखना है कि दो समान भुजाओं की आकृतियों वाले बहुभुज जिनमें उनके कोण समान हों या उनकी भुजाएँ समान अनुपात में हों, तो ऐसे बहुभुज ही समरूप कहे जाते हैं। तो ये हमारे समरूपता की परिभाषा होगी। तो यहाँ हम देखेंगे कि ये दोनों वृत्त हैं, तो चूँकि वृत्त 360 अंश का पूरा एक कोण बनाता है, तो ये भी 360 का बनाएगा, ये भी 360 अंश का कोण बनाएगा, ये भी 360 अंश का कोण बनाएगा। अब इनकी रेडियस भिन्न हो सकती है, ये दोनों सेम है तो इसकी और इसकी रेडियस समान हो सकती है, लेकिन इसकी रेडियस इससे कम हो सकती है, लेकिन कोण इसका दोनों का तीनों का समान होगा, यानी 360 अंश का ही एंगल बनेगा। तो इसलिए कोण इसमें समान है दोनों तीनों आकृतियों के, और इनकी जो भुजा है वो भिन्न है, यानी अनुपात में है। हो सकता है ये एक है तो इसका दुगनी हो जाए, गुणन में हो जाए त्रिज्या, तो इससे कोई अंतर नहीं होता। कोण उनके समान होना चाहिए और भुजाएँ उनकी समानुपाती होना चाहिए। तो हम ऐसी आकृति को समरूप आकृति कहेंगे, यानी सिमिलर फिगर बोलेंगे अंग्रेजी में। तो इसी प्रकार से तीनों त्रिभुज दिए हुए हैं, तो ये त्रिभुज और ये त्रिभुज और ये त्रिभुज, तो तीनों की आकृतियाँ समान हैं, यानी रूप उनके समान है। और चूँकि ये समबाहु त्रिभुज हैं, तो समबाहु त्रिभुज में तीनों कोण समान होते हैं, तो इसके भी कोण समान होंगे, इसके भी होंगे, इसके भी होंगे, यानी कि प्रत्येक कोण समबाहु त्रिभुज में 60 अंश का होता है। तो चाहे ये त्रिभुज हो, चाहे ये, चाहे ये, प्रत्येक त्रिभुज के प्रत्येक कोण 60 अंश के होंगे, इसलिए इनको हम समरूप त्रिभुज कहेंगे। तो ऐसा क्वेश्चन यदि पूछ दिया जाए कि प्रत्येक समबाहु त्रिभुज समरूप होता है क्या, तो हम आंसर देंगे कि प्रत्येक समबाहु त्रिभुज समरूप होता है। अब यहाँ देखेंगे हम वर्ग, तो इसी प्रकार से वर्ग में देखेंगे कि इसमें प्रत्येक वर्ग 90 अंश का दो भुजाओं के बीच में कोण बना रहा है। यहाँ भी 90 अंश, 90 अंश, 90 अंश, 90 अंश, तो 90 90 डिग्री का ये वर्ग कोण बना रहे हैं। तो इसीलिए इनकी आकृति भी समान है और कोण भी समान है, तो ये भी हमारे सिमिलर फिगर में होंगे, तो इनको भी हम समरूप वर्ग या स्क्वायर बोलेंगे। हमने ये भी पढ़ा है कि कोई आकृति यदि जिसके कोण समान हो और उनकी भुजाएँ भी इक्वल हों, तो ऐसी आकृतियाँ सर्वांगसम होती हैं, यानी कॉन्ग्रुएंट होती हैं। तो यहाँ यदि ये दोनों त्रिभुज के कोण समान हैं और वृत्त के रूप में देखें तो उसकी परिधि भी समान हो और त्रिज्या भी समान हो, तो ये सर्वांगसम हो जाएँगे। लेकिन इससे यदि तुलना की जाए तो ये सर्वांगसम नहीं होंगे। तो यहाँ पर एक प्रश्न बनेगा कि प्रत्येक सर्वांगसम आकृति समरूप होती है, लेकिन प्रत्येक समरूप आकृति सर्वांगसम नहीं होती। तो यहाँ ये दोनों समरूप तो हैं लेकिन सर्वांगसम नहीं हैं, जबकि ये सर्वांगसम है तो ये दोनों समरूप भी होंगे। तो सर्वांगसम आकृति समरूप हो सकती है, लेकिन प्रत्येक समरूप आकृति सर्वांगसम नहीं हो सकती है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। हमने दैनिक जीवन में भी देखा है कि जब कोई मकान बनाता है तो उसका नक्शा हम तैयार करवाते हैं, तो नक्शे में इंजीनियर उसका नक्शा बना देता है कि खिड़की या दरवाजे या रूम इतने बाई इतने का होगा, यानी उसकी लंबाई और चौड़ाई या ऊंचाई इतनी इतनी होगी। तो उस कागज़ में हम उसका सेम नक्शा बना देते हैं और उसी के अनुसार हम बिल्डिंग को तैयार करते हैं। हमसे कोई कहे कि ये मटेरियल दरवाज़ा लाना है तीन बाई चार का, तो हमें कागज़ में लिख के देगा, हम वहाँ पूछेंगे कि तीन बाई चार का हमें दरवाज़ा ये चाहिए जो कागज़ में है। तो कागज़ में तो आकृति छोटी है, लेकिन समरूप उसी के अनुसार होना चाहिए। तो ये दैनिक जीवन में समरूपता को हम इस प्रकार से देखते हैं। तो अब हम ज़्यादा समय बर्बाद न करते हुए जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको हल कराएंगे। तो यहाँ पर हमें उदाहरण में दिया गया क्वेश्चन वन है जो काफ़ी मोस्ट क्वेश्चन है और इसकी इस वर्ष आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो ये प्रश्न में दिया हुआ है, यदि कोई रेखा एक त्रिभुज की दो भुजाओं को, यानी कि ए बी भुजा को डी बिंदु पर और ए सी भुजा को ई बिंदु पर प्रतिच्छेदित करती हो और वह बी सी के समांतर हो, तो हमें सिद्ध करना है कि A D upon A B और इक्वल हो ए ई अपॉन ए सी। तो यहाँ लिखेंगे हम हल। तो पहले लिखेंगे जो भी इसमें दिया है। तो दिया है त्रिभुज ए बी सी, जहां डी ई समांतर बी सी रेखा खींची गई है, और सिद्ध करना है इसमें A D upon A B equal A E upon A C. अब हम इसकी उपपत्ति लिखेंगे। तो यहाँ लिखेंगे चूंकि त्रिभुज ए बी सी में डी ई समांतर बी सी दिया है, तो इसीलिए हम थेल्स प्रमेय के अनुसार बोल सकते हैं। थेल्स प्रमेय या आधारभूत आनुपातिक प्रमेय, जिसे हम ऑलरेडी आपको वीडियो में समझा चुके हैं और वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक उसकी मिल जाएगी, उसको आप समझ सकते हैं, जिसमें हमने थेल्स प्रमेय और उसका विलोम और पाइथागोरस प्रमेय, जबकि इस वर्ष नहीं करना है तो हमने उससे संबंधित भी वीडियो आपको डाल दिया है। ये दोनों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और भी कई जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो भी उस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो जो क्वेश्चन रह गए हैं इंपॉर्टेंट, उनको हम यहाँ हल आपके लिए कर रहे हैं। तो यहाँ देखेंगे थेल्स प्रमेय के अनुसार क्या होता है कि जब किसी त्रिभुज में एक भुजा के समांतर रेखाएं खींची जाती हैं तो वह रेखा त्रिभुज की शेष भुजाओं को समान अनुपात में डिवाइड कर देती है। तो यहाँ लिख देंगे इसीलिए A D upon B D और इक्वल हो जाएगा ए ई अपॉन ई सी।
तो यहाँ लिख देंगे थेल्स प्रमेय से, या इसको हम आधारभूत आनुपातिक प्रमेय भी कह सकते हैं, यानी बीपीटी। तो यहाँ ये हमें थेल्स प्रमेय से मिला। अब यहाँ देखेंगे हम कि जैसे हमको ये दिया है, हमको यहाँ A D upon A B ये सिद्ध करना है, तो ए डी हमको चाहिए और ए बी आना चाहिए, तो ए डी हमारे पास यहाँ है, इसी प्रकार से ए ई हमारे पास यहाँ है। तो ये हमें एक ट्रिकी रूप में सोचना है। तो ए डी और ए ई से हमें बिल्कुल भी नहीं बोलना है, हम ऐसे इसमें चेंजिंग करें कि हमें ए बी और ए सी इसमें प्राप्त हो जाए। तो पहले तो हम यहाँ देखेंगे कि इनको यदि हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, जैसे मान लो हमने A D upon B D equal A E upon E C है, तो इसको हम यहाँ भेज सकते हैं ई सी को, तो ई सी हमारा यहाँ हो जाएगा और ए ई को हम यहाँ भेज सकते हैं। इसी प्रकार से बी डी को हम यहाँ भेज सकते हैं और ए डी को यहाँ भेज सकते हैं। तो कहने का आशा ये है कि A D upon B D, तो ये हमारे उलट करके ऐसे हो गए, तो B D upon A D equal E C upon A E इस प्रकार से बन गए। तो चाहे तो हम इसको राइट साइड में लिखें या इसको हम लेफ्ट साइड में रख दें, तो इनको हम उलट सकते हैं। तो इनको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं B D upon A D और इसी प्रकार से ई सी अपॉन ए ई इनको लिख सकते हैं। अब हमें ध्यान देना है कि यदि हम ए डी और डी बी को जोड़ दें तो हमें ए बी प्राप्त हो जाएंगे, यानी इतना और इतना जोड़ दें तो हमें ए से लेकर के बी तक प्राप्त हो जाएगा। तो अब यहाँ पर इसके लिए हम क्या करेंगे कि बी डी में ए डी हमको जोड़ना है, यानी बी डी में ए डी जोड़ना है। तो इसके लिए हम दोनों साइड में यानी दोनों पक्षों में एक जोड़ देंगे। तो यहाँ B D upon A D plus one और इसी प्रकार से E C upon A E plus one, तो लिख देंगे यहाँ दोनों पक्षों में एक जोड़ने पर। अब इनका हम एल सी एम ले लेंगे, तो यहाँ देखेंगे कि B D plus A D का यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ए डी हो जाएंगे, अपॉन में यहाँ ए डी लिख देंगे। इसी प्रकार से इनका एल सी एम लेने पर ई सी प्लस ए ई और अपॉन हो जाएगा ए ई। अब यहाँ ध्यान देंगे फिगर में कि B D plus A D, यानी कि ये बी डी और प्लस ए डी, तो दोनों मिलकर के इसको और इसको यदि हम जोड़ देंगे तो हमें ए बी मिल जाएगा यहाँ। तो इनके स्थान पर हम लिख सकते हैं ए बी।
अपॉन ए डी चौकी तो रखेंगे इक्वल। इसी प्रकार से देखेंगे यहाँ ई सी इतना और प्लस ए ई, तो ये जुड़ करके हो जाएगा ए सी, तो यहाँ लिख देंगे ए सी अपॉन ए ई। तो ये हमें प्राप्त हुआ। अब हमें चाहिए ये, यानी A D upon A B. तो देखो यहाँ पर ए डी ये है, ए बी ये है और ए ई अपॉन ए सी। जैसे हमने यहाँ पर इनको उल्टा था, इसी प्रकार से हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके इनको भी बदल सकते हैं। तो इनको हम लिख सकते हैं या A D upon A B equal हो जाएगा ए ई अपॉन ए सी। तो यहाँ ध्यान से देखिए, यही हमको सिद्ध करना था। तो यहाँ पर हम लिख देंगे इति सिद्धम। यहाँ पर exercise 6.2 का ये पहला क्वेश्चन दिया गया है। तो इस एक्सरसाइज से यदि क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसी क्वेश्चन के पूछे जाने की अधिक संभावना है और इसके अलावा और दूसरा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो इसमें दिया हुआ है दोनों फिगरों में कि डी ई समांतर बी सी, यानी पहला फिगर ये है और दूसरा फिगर ये है। तो दोनों में ए बी सी और डी ई लिए गए हैं। तो डी ई इसमें समांतर बी सी के हैं और डी ई इसमें भी बी सी के समांतर दिया है। तो अब हमें इनमें मापें भी दी गई हैं, जैसे ए डी की माप यहाँ 1.5 सेंटीमीटर है और ए ई की माप 1 सेंटीमीटर है और यहाँ बी डी की माप 3 सेंटीमीटर है। तो हमें इसमें ई सी या सी ई की माप ज्ञात करना है। तो इसमें हमको ये ज्ञात करना है और इसमें हमको ये ज्ञात करना है, यानी ए डी की माप। तो ये दोनों फिगर से हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ हम पहले फर्स्ट फिगर को लेते हैं। तो हल फर्स्ट में देखेंगे तो चूंकि बी सी समांतर डी ई दिया है, बी सी समांतर डी ई ये हमें दिया हुआ है। तो जब बी सी समांतर डी ई दिया है तो हम थेल्स प्रमेय का उपयोग करेंगे। तो इसीलिए थेल्स प्रमेय से या आधारभूत आनुपातिक प्रमेय से, तो उसके अनुसार क्या होता है कि भुजाएं अनुपात में ये समांतर जो प्रतिच्छेदी रेखा खींची गई है भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित कर देती है। तो यहाँ ये भुजा अपॉन ये भुजा हो जाएगी, इसी प्रकार से ए ई अपॉन ई सी हो जाएगी। तो इसीलिए लिख देंगे यहाँ A D upon B D equal A E upon C E.
अब यहाँ ध्यान देना है, जिस तरह से हम इस भुजा का नाम लेंगे उसी प्रकार से हम इसका नाम लेंगे। तो यहाँ हमने बी डी बोला है तो यहाँ पर हम सी ई बोलेंगे। हालांकि इसको हम ई सी कह दें या सी ई तो कोई अंतर नहीं पड़ेगा। अब इनकी जो मापें हैं उनको हम रख देंगे। तो यहाँ देखिए A D equal one point five दिया है, तो वन पॉइंट फाइव अपॉन, और बी डी हमको दिया है three centimetre equal A E, A E हमको एक सेंटीमीटर दिया हुआ है अपॉन, और ये ई सी हमको ज्ञात करना है, तो यहाँ हम ई सी या सी ई लिख देंगे इस तरह से। अब ये ज्ञात करना है तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई नियम लागू हो जाएगा, तो सी ई को हम यहाँ रख सकते हैं इक्वल, तो ये थ्री का मल्टीप्लाई एक के साथ हो जाएगा, तो वन इंटू थ्री और अपॉन हो जाएंगे वन पॉइंट फाइव। अब हमको ये डेसिमल पॉइंट हटाना है, तो इसीलिए सी ई इक्वल हो जाएंगे थ्री वन जा थ्री हो जाएंगे और वन, इनको हम फिफ्टीन कर देंगे, तो दशमलव के बाद यदि एक अंक है तो ऊपर हम यहाँ जीरो बढ़ा देंगे नॉमिनेटर में। अब इनसे ये डिवाइड हो जाएंगे फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो यहाँ पर हमें सी ई इक्वल मिल जाएंगे टू सेंटीमीटर, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब इसी प्रकार से हम फिगर टू को लेंगे, तो यहाँ आकृति दो से लिख देंगे। तो इसमें देखेंगे कि बी सी समांतर डी इसमें भी दिया है, तो चूंकि बी सी समांतर डी ई, तो इसीलिए बी पी टी थ्योरम से, बी पी टी या हम कह देंगे थेल्स थ्योरम से या प्रमेय से, तो इसके अनुसार क्या होगा कि A D upon D B, A D upon D B या बी डी कह दें, इक्वल हो जाएगा A E upon E C upon C E. अब इनमें, अब इसमें जो जो मान हमको ज्ञात हैं उनको हम उनके स्थान पर रख देंगे। तो यहाँ पर ए डी, ए डी हमारा ज्ञात करना है, यानी ए डी यथावत रहेगा। अब चाहें तो यही हम डायरेक्ट कर सकते हैं कि बी डी का क्रॉस मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगा, तो बी डी का मान कितना है सेवन पॉइंट टू, तो सेवन पॉइंट टू हम यहाँ लिख देंगे, इंटू कर देंगे ए ई, तो ए ई हमारा वन पॉइंट एट दिया है और अपॉन में हो जाएगा सी ई यानी फाइव पॉइंट फोर।
इस प्रकार से। अब इनको हम काट सकते हैं। तो पहले तो हम देखेंगे इनको दशमलव जैसे हटाएंगे तो ये दशमलव के बाद एक अंक है और दशमलव के बाद यहाँ एक अंक है, तो इनके हम दोनों के दशमलव आसानी से हटा सकते हैं। तो ये हो जाएंगे 18 का भाग दे देंगे 54 में, तो ये 3 बार जाएगा। अब 3 से हम इनको डिवाइड कर देंगे तो ये हमें मिल जाएंगे 7.2 अपॉन थ्री। अब 3 से इनको डिवाइड कर देंगे तो 3 टू जा सिक्स हो जाएंगे और दशमलव यथावत रहेगा और 3 फोर जा ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा दूसरे फिगर का। यहाँ एग्जाम्पल 4 दिया गया है और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। तो इसमें बताया है कि एक फिगर है और जिसमें पी क्यू समांतर आर एस दिया हुआ है और सिद्ध करना है हमें कि पी ओ क्यू और एस ओ आर ये समरूप है दोनों त्रिभुज। तो यहाँ पर लिखेंगे हम दिया है पी क्यू समांतर आर एस तथा पी एस और आर क्यू एक दूसरे को ओ बिंदु पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो सिद्ध करना है त्रिभुज P O Q P O Q समरूप त्रिभुज S O R S O R, तो ये दोनों समरूप हैं, ये हमें सिद्ध करना है। तो यहाँ हम उपपत्ति में लिखेंगे चूंकि पी क्यू समांतर आर एस दिया है तथा पी एस एवं आर क्यू प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं। तो यहाँ स्टूडेंट विशेष ध्यान रखें कि जिस कोण का हम नाम लेंगे तो वह अक्षर बीच में होना चाहिए। जैसे कोण पी का नाम लिया तो पी हमारा ओ और क्यू के बीच में होना चाहिए। कोण ओ पी क्यू इक्वल कोण, तो ये कोण और ये कोण हमारा एकांतर कोण होगा क्योंकि पी क्यू और आर एस समांतर है। तो इसीलिए O S R, O S R तो लिख देंगे यहाँ एकांतर कोण है। अब इसी प्रकार से हम इस कोण पर ध्यान देंगे तो ये कोण और ये कोण, तो ये दोनों कोण भी समान होंगे क्योंकि ये पी क्यू और ये आर एस हमारी समांतर रेखाएं हैं, तो ये दोनों भी एकांतर होंगे। तो इसीलिए कोण ओ क्यू पी यानी ओ क्यू पी इक्वल हो जाएगा कोण ओ आर एस।
तो ये भी एकांतर कोण है। अब देखेंगे हम तीसरे कोण को, क्योंकि समरूपता के लिए कोण समान होना चाहिए आकृति के और भुजाएं समानुपाती होना चाहिए। तो यदि कोण समान हो जाएंगे तो भी हम कह देंगे कि समरूप है। अब इस कोण को देखेंगे यहाँ पी क्यू ओ इस त्रिभुज में, और इस कोण को देखेंगे एस ओ आर त्रिभुज में। तो ये दोनों कोण शीर्षाभिमुख कोण होते हैं और ये समान होते हैं। तो कोण पी ओ क्यू इक्वल हो जाएगा कोण एस ओ आर, तो ये शीर्षाभिमुख कोण है। तो अब देखेंगे हम कि ये कोण और ये कोण समान हुआ, ये कोण इस कोण के समान हुआ, और ये शीर्षाभिमुख कोण है इसलिए ये भी समान हो गए। तो दोनों त्रिभुज में कोण समान है, इसीलिए हम कह देंगे कि त्रिभुज पी ओ क्यू समरूप होगा त्रिभुज एस ओ आर के, एस ओ आर। और इसमें लिख देंगे कोण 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 समरूपता से इति सिद्धम। तो यहाँ पर exercise 6.3 का ये सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन कई बार पूछा भी जा चुका है। हालांकि इसके पहले एग्जाम्पल में एग्जाम्पल 7 ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वह भी है। तो उसमें हमें मीटर और सेंटीमीटर इकाई को परिवर्तित करना है और मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से उसमें चाल दी हुई है, तो चाल से हमको उसमें दूरी निकाल लेना है। तो वो क्वेश्चन आसान है, उसे आप कर सकते हैं। यदि नहीं आता है तो उसे हम आगे देखेंगे तो कर सकते हैं। उसी के जैसा दूसरा सवाल है तो हम उसको करेंगे जो कि एक्सरसाइज में दिया हुआ है। तो उन दोनों में से कोई भी एक पूछा जा सकता है। तो यहाँ इस प्रश्न को देखेंगे तो इसमें हमें ये दो समांतर रेखाएं हैं और उन समांतर रेखाओं में ए सी और बी डी दो तिर्यक छेदी रेखाएं हैं जो कि ओ पर एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही हैं और यहाँ पर हमें इनके कोण दिए गए हैं। तो इस आकृति में बी ओ सी 125 डिग्री दिया हुआ है और बी डी सी या ओ डी सी कहते हैं, ये 70 डिग्री दिया हुआ है। और फिर हमको डी ओ सी यानी डी ओ सी ये कोण ज्ञात करना है और दूसरा कोण D C O, D C O यानी कि ये कोण भी ज्ञात करना है और तीसरा ओ ए बी यानी ओ ए बी ये कोण ज्ञात करना है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ लिखेंगे हम उपपत्ति, क्योंकि इसको हम एल रेखा मान लें और इसको हम एम रेखा मान सकते हैं, क्योंकि एल समांतर एम दिया है तथा बी डी तिर्यक छेदी रेखा या प्रतिच्छेदी रेखा भी कह सकते हैं, तिर्यक छेदी रेखा है।
तो यहाँ हमें तिर्यक छेदी रेखा से तात्पर्य है, तो हम इसको तिर्यक छेदी बोल सकते हैं और चूंकि ये प्रतिच्छेद कर रही है एसी को तो प्रतिच्छेदी भी बोल सकते हैं। तो जब कोई तिर्यक छेदी रेखा होती है और समांतर रेखाओं को वो काटती है तो वो एक रैखिक युग्म बनाती है, अर्थात ये कोण और ये कोण दोनों 180 अंश के हो जाएंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे इसीलिए कोण बी ओ सी, कोण बी ओ सी और प्लस हो जाएगा कोण सी ओ डी या डी ओ सी, और ये इक्वल हो जाएंगे 180 डिग्री। तो यहाँ लिख देंगे रैखिक युग्म। तो जो रैखिक युग्म कोण बनते हैं तो उनका योग 180 अंश होता है, ये हम आपको पिछली कक्षा में अच्छी तरह से समझा चुके हैं। तो यहाँ देखेंगे बी ओ सी हमारा दिया हुआ है 125 यानी 125 डिग्री प्लस कोण डी ओ सी हमको ज्ञात करना है और 180 डिग्री। तो कोण डी ओ सी इक्वल हो जाएगा 180 माइनस 125। तो कोण डी ओ सी इक्वल हो जाएगा, इनको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो यहाँ मिलेंगे हमें 555 डिग्री। तो ये कोण हमारा एक प्राप्त हुआ हमें, तो ये कोण हो जाएगा 55 डिग्री। अब चूंकि हमको कोण सी ज्ञात करना है तो त्रिभुज ओ डी सी को हम ले लेंगे। त्रिभुज ओ डी सी में हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। तो इसीलिए ये कोण हम ज्ञात करेंगे तो 180 से इन दोनों का योग हम घटा देंगे। तो इसीलिए कोण, तो इसे हम डायरेक्ट कर देंगे, कोण हमको ज्ञात करना है डी सी ओ, तो डी सी ओ ये कोण इक्वल हो जाएगा 180 और माइनस हो जाएंगे ये दोनों कोणों का योग, यानी कि 70 डिग्री प्लस 55 डिग्री। तो यहाँ डायरेक्ट रख सकते हैं या इनके नाम ले सकते हैं। तो कोण डी ओ सी और प्लस कोण C D O, C D O. अब इनके हम मान रख देंगे तो हमें कोण मिल जाएगा। डी सी ओ इक्वल हो जाएगा 180 डिग्री माइनस, तो ये 55 डिग्री और प्लस 70 डिग्री। तो इसीलिए कोण डी सी ओ बराबर 180 माइनस, इनको हम ऐड कर देंगे तो हमारे हो जाएंगे ये 5 और ये 125।
तो हमें फिर से ये 55 मिल जाएंगे, तो इक्वल हो जाएंगे 55 डिग्री। तो ये भी हमारा दूसरा आंसर हो जाएगा। अब चाहिए हमको कोण ए, तो यहाँ देखेंगे कि एल एम समांतर हैं और यहाँ ये तिर्यक रेखा है, तो ये कोण और ये कोण हमारे कैसे होंगे, एकांतर कोण होंगे। तो यहाँ लिख देंगे चूंकि कोण बी ए ओ इक्वल कोण D C O, D C O, तो ये हमारे एकांतर कोण हैं। तो यहाँ इसीलिए हम लिख देंगे कोण B A O equal D C O हम ज्ञात कर चुके हैं, यानी 55 डिग्री। तो ये भी कोण हमारा 55 प्राप्त हुआ, तो ये आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से कोण ए, कोण सी और कोण ये ओ यानी डी ओ सी, ये तीनों कोण हमने प्राप्त किए। अब यहाँ पर आपको exercise 6.3 का मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थर्टीन दिया हुआ है। तो इसमें कहा गया है कि एक त्रिभुज ए बी सी है और उसकी भुजा बी सी पर कोई एक बिंदु डी इस प्रकार से है कि कोण ए डी सी इक्वल हो जाए कोण बी ए सी के। तो यहाँ पर हमने आपको सुविधा की दृष्टि से कि आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाए तो इसी में से हमने दो समरूप त्रिभुज को अलग-अलग करके बनाया है। तो यहाँ त्रिभुज ए बी सी ये दिया हुआ है और बी सी भुजा पर ये बिंदु डी दिया है। तो यदि हम यहाँ ए और डी इस भुजा को अलग करके और डी को हम पलट करके लिख देंगे तो हमें डी ए इस प्रकार से मिल जाएगी। तो यहाँ हमने ए बी सी इस त्रिभुज को यहाँ रख दिया निकाल के अलग, और इसी प्रकार से डी ए सी को हमने यहाँ रख दिया। अब हम यहाँ इसको हल करेंगे। तो यहाँ पर हम इन दोनों त्रिभुजों की तुलना करेंगे। तो त्रिभुज ए बी सी एवं त्रिभुज डी ए सी में, डी ए सी में अब इनको हम गौर से देखेंगे। तो चूंकि इन दोनों त्रिभुजों में हमको ये दिया हुआ है कि कोण ए डी सी इक्वल कोण बी ए सी, ये हमको क्वेश्चन में ही दिया है। तो A D C equal B A C, A D C और इक्वल बी ए सी, यानी ये कोण और ये कोण ये इक्वल दिए हैं। यहाँ पर देखेंगे तो हमने ये ऐसा बनाया है। अब इनमें देखेंगे और एक कोण यदि समान हो जाता है और कोई एक भुजा भी समान हो जाती है तो हम कह देंगे कि ये दोनों त्रिभुज कैसे हैं, समरूप त्रिभुज हैं। तो और देखेंगे इसमें कि हमारा ये कोण सी, तो ए सी बी और ए सी डी यानी सी कोण इसमें उभयनिष्ठ कोण होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे हम चूंकि, अब यहाँ देखेंगे कि ए डी सी यानी ए डी सी, पहले हमने इस त्रिभुज का नाम लिया तो हम यहाँ पर भी पहले इसी त्रिभुज में से लेंगे। तो कोण डी सी ए, तो ये कोण और ये कोण हमारा इक्वल होगा कोण इसके ए सी बी के, कोण ए सी बी। तो यहाँ लिख देंगे ये उभयनिष्ठ कोण है। अब इसमें देखेंगे कि भुजा, भुजा इसमें ए बी सी और ए डी सी, तो इसमें ए सी भुजा दोनों में उभयनिष्ठ भुजा होगी। तो यहाँ लिखेंगे हम भुजा ए सी इक्वल भुजा ए सी, तो ये लिख देंगे स्वतुल्य है, या हम इसी को उभयनिष्ठ भी बोल देते हैं। तो इसीलिए बोल देंगे कि त्रिभुज ए डी सी समरूप होगा त्रिभुज बी ए सी के, यानी कि कोण कोण भुजा से, इस नियम से। तो इसलिए जब ये समरूप हो जाएंगे तो इनकी संगत भुजाएं भी आनुपातिक हो जाएंगी। अब हमें देखना है सिद्ध क्या करना है। तो सी ए स्क्वायर यानी कि सी ए हमें इस प्रकार से ऊपर चाहिए और यहाँ बटे में कोई चीज़ आएगी। इसी प्रकार से हम इक्वल करेंगे तो सी ए हमको यहाँ चाहिए, तो इसको पहले हमें माइंड में रखना है। तो देखेंगे इसमें सी ए कहाँ पर है, ये, तो इसकी संगत भुजा होगी हमारी बी सी। तो ए सी, ए डी सी त्रिभुज में देखेंगे तो ए सी अपॉन क्या होगी बी सी, या इसको हम सी बी बोल देंगे, सी बी इक्वल, तो इसके संगत ये हुई। अब देखेंगे कि दूसरे त्रिभुज में यानी इसमें ए सी यहाँ है ये, तो ये संगत किसके होगी, इसके। तो यहाँ है सी डी या डी सी बोल देंगे, तो सी डी अपॉन, तो इसके संगत भुजा होगी ये ए सी, तो ए सी। तो अब यहाँ पर हम इनका क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ए सी का यहाँ ए सी में मल्टीप्लाई होगा तो ए सी और ए सी का गुणा जब होगा तो ये हमें मिलेगा ए सी का स्क्वायर और इक्वल इनका सी डी के साथ में मल्टीप्लाई होगा तो C B into C D हो जाएगा। तो यहाँ लिख देंगे C B into C D, और यही हमको सिद्ध करना था।
अब यहाँ पर मैं अंतिम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराने जा रहा हूँ, जो कि exercise 6.3 का फिफ्टींथ क्वेश्चन है। तो इसमें एक स्तंभ दिया हुआ है जो कि 6 मीटर ऊंचा है और उसकी भूमि पर छाया की लंबाई 4 मीटर बताई गई है। उसी समय एक मीनार है, तो मीनार की छाया की लंबाई भूमि तक 28 मीटर दी हुई है। तो हमें मीनार की ऊंचाई ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हम समझेंगे कि हमें ये त्रिभुज दिए हुए हैं, तो एक त्रिभुज तो ये बड़ा वाला हो जाएगा यानी कि सी डी ई, और एक त्रिभुज हमारा ए बी सी ये हो जाएगा। तो यहाँ इन दोनों त्रिभुजों को समरूप हमें बताना है, और समरूप बताएंगे तो आनुपातिक प्रमेय का उपयोग हो जाएगा और भुजाएं अनुपाती हो जाएंगी, तो हमें ऊंचाई प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर हम इन दोनों त्रिभुजों को लेंगे, तो त्रिभुज सी डी ई एवं त्रिभुज ए बी सी। अब इन दोनों त्रिभुजों की हम तुलना करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कि ये कोण और इसमें ये कोण, ये दोनों कोण 90 डिग्री के बन रहे हैं, तो ये दोनों समान होंगे। तो कोण D E C, D E C equal हो जाएगा कोण A B C, A B C 90 degree. ये हमको इसमें दिया हुआ है, लिख सकते हम, ये ज्ञात है। और इसी प्रकार से अब दूसरा कोण देखेंगे डी ई सी और ए बी सी, तो इसमें सी कोण दोनों त्रिभुजों में उभयनिष्ठ कोण बन रहा है, तो यहाँ नाम लिख देंगे इसका कोण डी सी ई इक्वल कोण ए सी बी, ए सी बी। तो ये उभयनिष्ठ कोण है। ये कोण और ये कोण 90 अंश का है, तो ये भुजा और ये भुजा कैसी होगी, समांतर, और सी डी ये तिर्यक रेखा होगी, तो ये कोण और ये कोण हमारे संगत कोण हो जाएंगे। तो कोण E D C, E D C equal हो जाएगा कोण B A C, B A C. तो लिख देंगे यहाँ पर संगत कोण है, और इसका कारण भी लिख सकते हैं क्योंकि डी ई समांतर ए बी तथा सी डी तिर्यक रेखा है। तो अब हमें दोनों त्रिभुजों में तीनों तीनों कोण समान हैं, तो यहाँ लिख देंगे त्रिभुज सी डी ई समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी के। तो ये किस प्रकार से होगा, कोण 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 समरूपता से।
जब ये दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएंगे तो इनकी संगत भुजाएं समानुपाती हो जाएंगी। तो अब यहाँ पर हम लिख देंगे कि DE, तो इसके संगत भुजा होगी हमारी AB, तो DE upon AB equal, और देखेंगे कि ये 4 मीटर BC दी हुई है और EC दी हुई है 28 मीटर, तो इन दोनों भुजाओं की भी हम तुलना करेंगे। तो इस बड़े त्रिभुज में यदि देखेंगे तो EC भुजा मिलेगी हमें, तो EC की तुलना हो जाएगी और ये संगत किसकी होगी, BC के, तो अपॉन में हो जाएगा BC। अब इनकी हम वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ, तो इसीलिए DE, तो DE हमें मालूम नहीं है, जिसे कि हमने H माना हुआ है, तो इसको H लिख देंगे। अपॉन AB, AB यानी कि 6 मीटर इक्वल EC, EC जो कि 28 मीटर दी हुई है, तो यहाँ लिख देंगे 28 अपॉन BC, और BC हमें 4 मीटर दी हुई है। 4 से ये 28 को हम डिवाइड कर देंगे तो 7 बार ये डिवाइड हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लिखेंगे h अपॉन सिक्स इक्वल सेवन, तो h इक्वल हो जाएगी हमारी सिक्स इंटू सेवन, या हम लिख देंगे इसको 42 मीटर, तो यही हमारी अभीष्ट ऊंचाई हो जाएगी। तो लिख देंगे अतः मीनार की अभीष्ट ऊंचाई 42 मीटर है। तो उम्मीद करते हैं इस चैप्टर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बेहतर तरीके से समझ में आए होंगे। तो इन्हीं क्वेश्चन को आप कम से कम 2 बार रिवाइज करेंगे तो आप परीक्षा में बेहतर तरीके से लिख सकेंगे। यदि आपको समझ में आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।